हे दोस्तों वेलकम है आपका हमारे YouTube channel trade for tomorrow में। दोस्तों, जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए for free technical analysis course के लिए। Lesson 52 high wave candlestick pattern. High wave candlestick pattern एक सिंगल candlestick pattern है। High wave candlestick pattern एक बुलिश candlestick pattern है। देखते हैं दोस्तों, high wave candlestick pattern किस तरीके से दिखाई देता है। High wave candlestick pattern एक सिंगल ग्रीन बुलिश कैंडल होनी चाहिए, जिसकी बॉडी बहुत ही छोटी होनी चाहिए और उसका अपर शेडो उसकी बॉडी से तीन गुना ज्यादा होना चाहिए और लोअर शेडो उसकी बॉडी से तीन गुना ज्यादा होना चाहिए, यानी कि अपर शेडो और लोअर शेडो की बॉडी से तीन गुना ज्यादा होना चाहिए या उससे ज्यादा भी हो सकता। अब हम उसे कहेंगे high wave candlestick pattern. High wave candlestick pattern में वॉल्यूम का भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। High wave candlestick pattern में वॉल्यूम इंक्रीज होता हुआ दिखाई देना चाहिए, यानी कि high wave candlestick pattern की पिछली कैंडल में जो वॉल्यूम है उससे ज्यादा volume high wave candlestick pattern में होना चाहिए। देखते हैं दोस्तों high wave candlestick pattern किस तरीके से दिखाई देता है और काम करता है। चार्ट में डाउन ट्रेंड चल रहा है और चार्ट की बॉटम पर high wave candlestick pattern generate होता है और उसकी next candle gap up open होकर वहीं क्लोज हो जाती है, तो हमारा कंफर्मेशन होगा इस ट्रेड में इंटर करने के लिए। और नेक्स्ट कंफर्मेशन हम देखेंगे वॉल्यूम इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे। ये दोनों कंफर्मेशन मिलने के बाद ही हम इस ट्रेड में इंटर करेंगे और जैसे ही हम इस ट्रेड में इंटर कर लेते हैं तुरंत हमें टू परसेंट का स्टॉप लॉस लगा देना है या high wave candlestick pattern की लो का स्टॉप लॉस लगा देना है। देखते हैं दोस्तों high wave candlestick pattern market में किस तरीके से नजर आता है। चार्ट में एक डाउन ट्रेंड चल रहा है और चार्ट की बॉटम पर high wave candlestick pattern generate हुआ है और उसकी next candle high wave candlestick pattern के गैप अप ओपन होकर वहीं क्लोज हो जाती है, तो हमारे लिए फर्स्ट कंफर्मेशन है इस ट्रेड में इंटर करने के लिए। और सेकंड कंफर्मेशन हम देखेंगे कि वॉल्यूम इंक्रीज होता हुआ दिखाई दे। ये दोनों कंफर्मेशन मिलने के बाद हम इस ट्रेड में इंटर कर सकते हैं और जैसे ही हम इस ट्रेड में इंटर कर लेते हैं तुरंत हमें टू परसेंट का स्टॉप लॉस लगा देना है या high wave candlestick pattern की लो का स्टॉप लॉस लगा देना है। Notes point one, high wave candlestick pattern की ग्रीन बुलिश कैंडल की बॉडी बहुत ही छोटी होनी चाहिए और उसके तीन गुना ज्यादा उसका अपर शेडो और तीन गुना ज्यादा उसका लोअर शेडो होना चाहिए। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, बाकी हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए इस चैनल को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। Thank you for watching this video. Stay learning, stay connected.